तो हेलो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि Deoghar Airport के क्या-क्या फीचर्स हैं, Deoghar Airport के प्रमुख महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको मैंने उस वीडियो में दिया था। आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि Deoghar Airport के लिए जो TICKET BOOKING शुरू हो चुका है, तो जैसे Deoghar से कोलकाता या फिर Deoghar से रांची, Deoghar से दिल्ली, जिस भी जगह पे आपको जाना है उसके लिए क्या टिकट का जो दर है, क्या तय किया गया है, वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा और जानकारी दूंगा कि किस तरीके से आपको इंडिगो की सेवा आपको यहाँ से मिलेगी। अभी फ़िलहाल आपको यहाँ से इंडिगो की सेवा में ही मिलेगी। तो इस वीडियो में आपको मुख्य रूप से टिकट के बारे में बताऊंगा, क्या रेट रखा गया है, तो पूरी जानकारी दूंगा। तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखें और अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो आप हमसे जुड़ें, क्योंकि Deoghar Airport और Deoghar AIIMS के बारे में मैं आपको महत्वपूर्ण जानकारियाँ इसी तरीके से इस चैनल पे देता रहूँगा। हम जैसे बात कर रहे थे कि पिछले वीडियो में आपको Deoghar Airport के फीचर के बारे में जानकारी आपको दिया था। आज हम Deoghar Airport के टिकट के बारे में आज हम बात करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, हम लिखे हुए हैं Deoghar से दिल्ली मिनिमम तीन हज़ार रुपया पर पर्सन अभी भाड़ा तय किया गया है, जिसको टिकट रेट बोल सकते हैं, वो तीन हज़ार रुपया पर पर्सन तय किया गया है। बात करते हैं हम अगर Deoghar टू पटना की, तो Deoghar टू पटना मिनिमम दो हज़ार रुपया पर पर्सन ये airport के द्वारा किया गया है। तो चलिए हम शॉर्ट में आपको लिख लिख के थोड़ा थोड़ा बताते हैं। Deoghar टू रांची अगर आप सफ़र करना चाहते हैं तो ये न्यूनतम भाड़ा यहाँ पर भी दो हज़ार रुपया पर पर्सन तय किया गया है। चौथी बात करते हैं हम अगर Deoghar टू हैदराबाद की, हैदराबाद की शॉर्ट में लिख रहे हैं, आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि समझ में आए। Deoghar टू हैदराबाद की तो ये पैंतीस सौ रुपया मिनिमम पर पर्सन रखा गया है। बात करते हैं हम अगर Deoghar टू बेंगलुरु की, बेंगलुरु अगर मिस्टेक होता है तो वो आप लोग ध्यान रखिएगा, बेंगलुरु का तो ये मिनिमम चार हज़ार रुपया पर पर्सन है। और छठी बात करते हैं हम अगर Deoghar टू चेन्नई, Deoghar to Chennai की बात करें तो इसका भी न्यूनतम मूल्य जो है वो चार हज़ार रुपया पर पर्सन रखा गया है। बात करते हैं हम सातवीं में Deoghar टू जयपुर जयपुर का, तो यहाँ पर भी मिनिमम जो भाड़ा रखा गया है वह चार हज़ार रुपया पर पर्सन। बात करें हम अगर Deoghar टू काठमांडू काठमांडू तो सबसे ज़्यादा रेट अभी देखा जाए तो Deoghar टू काठमांडू ही है, five hundred five thousand five hundred यानी पचपन सौ पर पर्सन। बात की जाए Deoghar टू मुंबई का, Deoghar टू मुंबई का तो चार हज़ार रुपया पर पर्सन, जो कि आपको बता दे रहे हैं कि मुंबई का जो फ़्लाइट है ये आपको 12 जुलाई से चालू हो जाएगा। जिस दिन Narendra Modi जी उद्घाटन करेंगे उस दिन से ये फ़्लाइट चालू हो जाएगी। और आखिरी में हम बात करते हैं Deoghar टू Deoghar टू अहमदाबाद अहमदाबाद जिसका प्राइस रखा गया है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ठीक है, तो ये था अभी तक फ़िलहाल चार्ट जो है ये अभी आपको हम क्लियर दिखा रहे हैं। ये प्राइस अभी Deoghar Airport द्वारा तय किया गया है और आज ही तय किया गया है। तो अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके का जानकारी आपको Deoghar Airport और Deoghar AIIMS से जुड़े सभी जानकारी मैं आपको देने का प्रयास करूंगा। धन्यवाद।